जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों 17 अक्टूबर से शारदीय नवरात्रि शुरू हो रही हैं और इस बार की नवरात्रि पे लगभग 38 वर्ष के बाद नवरात्रि में बहुत अच्छा एक संयोग बना है, जो कि संयोग है वो बेहद खास होने वाला है। सभी लोगों के लिए ये जो संयोग है ये बेहद खास होने वाला है और इसका प्रभाव बेहद शुभ होगा। 38 वर्ष के बाद नवरात्रि में नौ दिनों में से चार सर्वार्थ सिद्धि और चार रवि योग का संयोग बन रहा है। रवि योग और सर्वार्थ सिद्धि योग चार चार पड़ने वाले हैं, जो बहुत शुभ संयोग माना जाता है। नवमी तिथि पर संध्या काल में विजयदशमी का पर्व मनाया जाएगा। विशिष्ट संयोग में ये शारदीय नवरात्रि आई हैं, जब साधना और सिद्धि बहुत महत्वपूर्ण होती है। इन नौ दिनों में की जाने वाली पूजा, किए जाने वाले उपाय साधक के जीवन जीवन को सुख समृद्धि से भर देंगे। और ये जो नवरात्रि होगी, ये सत्रह अक्टूबर को घट स्थापना होगी। 25 अक्टूबर की सुबह नवमी पूजन के बाद शाम को दशहरा मनाया जाएगा। दोस्तों, अधिक मास के कारण ये संयोग अड़तीस साल के बाद बना है। तो देखिए, प्रत्येक तीन वर्ष में अधिक मास आता है, लेकिन इसकी गणना अलग अलग तरह से होती है। अब 17 अक्टूबर को क्या शुभ संयोग है जिसमें आप घट स्थापना करें और कुंभ राशि के लोगों के लिए किस तरह से ये लाभदायक रहने वाला है, कौन से वो समय होंगे, कैसे नक्षत्र हैं जो आपके लिए लाभदायक रहने वाले हैं, किन किन चीज़ों में लाभदायक रहने वाले हैं, क्या कार्य करने हैं। तो देखिए, आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन है, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। विशेष यह है कि 17 अक्टूबर को जब नवरात्रि शुरुआत हो रही है तो इस दिन एक तो सूर्य का राशि परिवर्तन हो रहा है, शनिवार का दिन है। दूसरा, चित्र नक्षत्र के बाद स्वाति नक्षत्र शुरू होगा। विषकुंभ योग, नागकरण, तुला राशि का चंद्रमा और सर्वार्थ सिद्धि संयोग रहने वाला है, जो कि सर्वार्थ सिद्धि संयोग में घट स्थापना होना बहुत ही शुरू माना जाता है। इस योग में ग्यारह बजकर चौवन मिनट से ये शुरू होगा और अगले दिन रविवार सुबह छह बजकर अट्ठाईस मिनट तक रहेगा। इस दृष्टि से 19 घंटे का सर्वार्थ सिद्धि योग साधना उपासना की दृष्टि से सर्वश्रेष्ठ माना गया है। ये जो योग हैं ये इतने खास हैं कि इन योगों में देखिए, अब, अब आती है बात कि ये योग कब कब बन रहे हैं जो आपके लिए लाभदायक रहेंगे। तो देखिए, अगर सर्वार्थ सिद्धि योग की हम बताएं तो 17 अक्टूबर, 19 अक्टूबर, 23 अक्टूबर और 24 अक्टूबर को सर्वार्थ सिद्धि योग बन रहा है। इसके बाद जो रवि योग बनेगा वो 18 अक्टूबर, 20 अक्टूबर और 24 अक्टूबर को रवि योग बनेगा। तो एक तो आप समय जो होगा घट स्थापना का, नवरात्रि का, उस समय पर घट स्थापना करें, क्योंकि ये आपके जीवन में सुख समृद्धि भर देगा।
ये आप सुबह 17 अक्टूबर की सुबह आठ बजे से नौ बजकर बीस मिनट तक सुबह का समय है। दोपहर दो बजे से साढ़े तीन बजे तक लाभ इसका है। और इसके अलावा जो दोपहर साढ़े तीन बजे से पाँच बजे तक अमृत घट स्थापना के लिए श्रेष्ठ समय है। इसके अलावा सुबह साढ़े ग्यारह ग्यारह चौवन से रात्रि सर्वार्थ सिद्धि योग रहेगा, जो इस दिन की शुभता बढ़ा रहा है, सुख समृद्धि दिलाएगा, घर परिवार में देवी दुर्गा की कृपा बरसेगी। तो ये जो समय है ये घट स्थापना करने के लिए बहुत अच्छा समय रहेगा। अब कुंभ राशि के लोगों के लिए कौन-कौन सी चीज़ों में फ़ायदा होगा, क्या-क्या कार्य आपको करने चाहिए? तो देखिए, कोशिश करें इस नवरात्रि में आप जो काम करेंगे वो आपके समाज, परिवार दोनों के लिए ही उतना फ़ायदेमंद रहेगा जितना आप सोचते हैं। कोशिश करें उन सभी कामों को करने के लिए जो आपके लिए अच्छे हैं। जितना आप दूसरों की भलाई के लिए इस नौ दिनों में काम करेंगे, उस हिसाब से, उस समान रूप से तेजी से प्रगति आपकी होगी। समाज में नए उदाहरण स्थापित करने में आप सफलता प्राप्त करेंगे। जीवन में बदलाव आपके लिए बेहद सुखद रहेगा। माता रानी आपकी मनोकामना जरूर पूर्ण करेंगी। आपके जीवन में सभी प्रकार की परेशानियों को खत्म करेंगे। आपको अपने परिवार में माता-पिता का सहयोग प्राप्त होगा। सफलता पाने से आपको कुछ नहीं रोक सकता। समाज में मान सम्मान आपका इस दौरान बढ़ेगा। इसके अलावा इस नवरात्रि के दौरान बहुत से ऐसे परिवर्तन भी ग्रहों में होंगे, जैसे कि इस जो ये दिन होगा, घट स्थापना का दिन होगा, इस दिन सूर्य अपनी राशि परिवर्तित करेंगे। इसके बाद जो 23 अक्टूबर का दिन है, शुक्र भी कन्या राशि में आ जाएँगे। इनका प्रभाव भी आपके जीवन पर इस समय काफी अच्छा रहने वाला है। देखिए, जहां सूर्य का प्रभाव आपके लिए अच्छा नहीं है, क्योंकि सूर्य नीच राशि में बैठे हैं, लेकिन बुध ने राशि परिवर्तित करके बुध के बुध के साथ सूर्य बैठकर बुधादित्य योग का निर्माण करें, जो कहीं ना कहीं आपको अच्छे फल देगा। शुक्र जो आपके नवम भाव के स्वामी हैं, चौथे भाव के स्वामी हैं, तेईस तारीख को आपके आठवें भाव में बैठेंगे, तो यहाँ आपको शुभ फल की प्राप्ति देंगे। इस नवरात्रि के दौरान जो शुभ योग बनेंगे, सर्वार्थ सिद्धि योग का बनना, रवि योग का बनना और सुखों के स्वामी का आपके अष्टम भाव में आना आपके साहस को बढ़ाएगा, पराक्रम को बढ़ाएगा। अपने से जुड़े आप जिस क्षेत्र में काम करते हैं वहां आप अपने काम में बड़े साहस दिखाएंगे, हर कार्य को करते दिखाई देंगे। ये समय आप किसी भी काम को करने में संकोच नहीं करेंगे और अपनी इसी कला के चलते आपको दूसरे लोगों का सहयोग भी बहुत प्राप्त होगा। ये नवरात्रि का समय पारिवारिक जीवन के लिए भी काफ़ी अच्छा है। परिवार में खुशियां रहेंगी, घर परिवार में एक खुशियों का वातावरण छाया रहेगा, हर आपको सकारात्मकता का भाव होगा और ये जो वातावरण होगा ये आपको बड़ा प्रसन्न रखेगा। इस दौरान इन नौ दिनों में आपको पैतृक संपत्ति से लाभ का योग बना हुआ है।
प्रेम जीवन की अगर देखें तो प्रेम जीवन के लिए आपका जो रिश्ता है वो एक अलग राह पकड़ सकता है। इस दौरान आपका रिश्ता यहाँ और प्रबल होने वाला है, जो प्रेम संबंध है। लेकिन इस नौ दिनों में आपको थोड़ा सा इस चीज़ का ध्यान रखना है, जैसे अगर कुछ खराब आदतें हैं, अपना रवैया है, उसको सुधारने की कोशिश आपको करनी है। इस नवरात्रि के नौ दिनों में माँ दुर्गा का आशीर्वाद आपके ऊपर हर तरह से होगा। बस उनकी जो भक्ति भावना, पूरे भक्ति भाव से माँ दुर्गा की आप आराधना करें, उनकी पूजा करें, उनके व्रत करें। और जैसा कि हमने अपनी पिछली वीडियो में बनाया था, अगर किसी कामना के लिए आप ये व्रत करना चाहते हैं तो कामना के लिए भी आप व्रत कर सकते हैं। इस शुभ योग में जब अधिक मास के बाद ऐसे शुभ नक्षत्रों में, योगों में माँ लक्ष्मी का ये नवरात्रि पर्व आता है तो इस समय जब उपाय करते हैं तो उनका बहुत जल्दी फल मिलता है। तो हमारी पीछे वाली वीडियो आप उसके लिए देख सकते हैं। इस नवरात्रि में अचानक से बहुत अच्छी खबरें आने की उम्मीदें आप कर सकते हैं। जीवन में बदलाव आपके लिए खास होगा। जीवन में नई सफलताएं मिलने की उम्मीद होंगी। घर परिवार के सदस्य का आपके साथ जो व्यवहार होगा वो काफ़ी अच्छा होगा। तो ये जो समय है ये ऐसा होगा कि आपको अपने जीवन में कई तरह के बदलाव देखने को मिलेंगे। ऐसा भी रह सकता है कि आप काफ़ी बिजी रहें, काम का प्रेशर आपके ऊपर ज़्यादा रहे और उस काम से टाइम निकाल कर आप माता रानी की सेवा में लगें। और सबसे बड़ी चीज़ है, आप इन नौ दिनों में दान पुण्य ज़रूर करें। किसी भी तरह का दान पुण्य आप कर सकते हैं। अन्न का दान कर सकते हैं, वस्त्र का दान कर सकते हैं, धन का दान कर सकते हैं, दवाइयों का दान कर सकते हैं, गरीबों की सेवा का दान कर सकते हैं। ये जो दान होते हैं इन नौ दिनों में जब ये दान किया जाता है तो उसका जो फल है वो बड़ा सुंदर मिलता है, बहुत ही जल्दी उसका फल आपको देखने को मिलता है। तो कुंभ राशि के लोगों को इस दौरान, इस नौ दिनों में अपनी हर कामना को पूरा करने के लिए माँ दुर्गा की सेवा करनी है और अपने लिए एक अच्छे समय की शुरुआत करनी है। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।